नमस्कार, मैं Neyaz खान और आप देख रहे हैं NMF news. अगर मैं आपसे कहूं कि बिहार में एक ऐसा बंगला है जहां रहने के बाद कोई भी मंत्री अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाता है, तो ये सुनने के बाद आपको थोड़ा अजीब लगेगा। हो सकता है आप इसे अंधविश्वास भी कहें या फिर किसी तरह का मिथ्य। लेकिन इस बंगले के इतिहास पर नजर डालें तो अब तक ऐसा ही हुआ है। जो भी मंत्री इस बंगले में रुका है उसे एक न एक दिन अपना पद त्यागना पड़ा है। अब तक 3 मंत्रियों ने अपना पद त्यागा है। अब अगला नंबर बिहार सरकार में पशु और मत्स्य संसाधन मंत्री Mukesh Sahani का हो सकता है। चलिए आपको उस बंगले का पता भी बता देते हैं। Mukesh Sahani पटना के 6 स्ट्रैंड रोड बंगले में रहते हैं और अब ऐसा लग रहा है कि इस बंगले में रहते हुए अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएंगे। दरअसल Mukesh Sahani की पार्टी Vikassheel Insaan Party के 3 विधायक राजू सिंह, स्वर्णा सिंह और मिश्री लाल यादव पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए।
बिहार विधानसभा में 3 सदस्य थे, उन्होंने Bharatiya Janata Party में शामिल हो गए हैं।
हाँ जी। अच्छा, तो ये क्या मतलब पहले से तय था या फिर कुछ नाराजगी या
नहीं, कोई नाराजगी वगैरह कोई बात नहीं है, ये अपने घर वापस आए हैं।
घर वापस आए? मैडम क्या कहेंगे, मैडम क्या हुआ है?
इस घटना के बाद Mukesh Sahani के राजनीतिक भविष्य पर भी सवाल खड़े होने लगे हैं। वीआईपी के तीनों विधायकों के बीजेपी में शामिल होने के साथ ही बीजेपी ने मंत्री पद से सहनी का इस्तीफा मांग लिया है। और जैसा कि हमने पहले भी जिक्र किया कि पिछले कुछ सालों के इतिहास पर नजर डालें तो बिहार सरकार का जो भी मंत्री 6 स्ट्रैंड रोड बंगले में रहता है वो अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाता, उसे किसी न किसी वजह से मंत्री पद से हाथ धोना पड़ता है। Mukesh Sahani के 6 स्ट्रैंड रोड बंगले में रहने से पहले इस बंगले में पिछली सरकार में मंत्री मंजू वर्मा रहती थी। 2018 में मंजू वर्मा के पति का नाम मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड में आ गया था। इसके बाद उन्हें मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा। मंजू वर्मा से पहले इस बंगले में महागठबंधन सरकार में मंत्री रहे Rashtriya Janata Dal के नेता आलोक मेहता रहते थे, लेकिन 2017 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आरजेडी से गठबंधन तोड़कर बीजेपी के साथ सरकार बना ली थी। इसके बाद आलोक मेहता भी मंत्री के तौर पर अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए थे। और यही नहीं, आलोक मेहता से पहले 2015 में जेडीयू नेता और तत्कालीन आबकारी विभाग मंत्री अवधेश कुशवाहा 6 स्ट्रैंड रोड बंगले में रहते थे, लेकिन एक स्टिंग ऑपरेशन में पैसे लेते हुए दिखने के बाद उन्हें भी नीतीश सरकार से इस्तीफा देना पड़ा था।
6 स्ट्रैंड रोड बंगले के साथ जो इतिहास जुड़ा है, इसके बाद अब सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या Mukesh Sahani को भी अपने पद को त्यागना पड़ेगा? क्या सहनी भी ऐसे मंत्री बनेंगे जो इस बंगले में रहते हुए अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएंगे? आपको बता दें कि 2020 में बिहार के विधानसभा चुनाव के दौरान सहनी ने भाजपा के साथ गठबंधन करके 11 सीटों पर चुनाव लड़ा था। सहनी ने इनमें से 4 सीटों पर जीत हासिल की थी। अब बीजेपी Mukesh Sahani को एनडीए से बाहर करने का मूड बना चुकी है। सहनी से इस्तीफा भी मांगा जा रहा है। तो इस खबर को सुनने के बाद आप क्या कहेंगे, या फिर पटना के 6 स्ट्रैंड रोड बंगले के बारे में आप क्या कहेंगे? कमेंट करके जरूर बताएं।